मणिपुर में एक बार फिर हालात बिगड़ गए हैं। दो दिनों के अंदर छह लोगों की जान जा चुकी है। सेना ने शनिवार को इम्फाल घाटी में कई अभियान चलाए। इस दौरान मोंगचम इलाके में मुठभेड़ में एक उग्रवादी घायल भी हो गया। वहीं जातीय संघर्ष को रोकने में BJP सरकार पूरी तरह से फेल नजर आ रही है और अब हालत ये है कि BJP विधायक और मुख्यमंत्री के दामाद ने ही Modi Sarkar पर सवाल उठा दिए हैं। फिलहाल मणिपुर में क्या है हालात, देखते हैं ये रिपोर्ट। मणिपुर में भड़की जातीय संघर्ष की आग बुझने का नाम नहीं ले रही है। आंकड़े भले ही ये बता रहे हों कि सिर्फ 160 लोगों की ही जान गई है, लेकिन राज्य में लगातार हो रहे टकराव को देखें तो समझ आता है कि इस बवाल में 150 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। शनिवार को भी कम से कम छह लोगों की जान चली गई, जिसमें आईआरएफ का एक जवान भी शामिल है। और इसे लेकर अब BJP विधायक ईमो सिंह ने Modi Sarkar पर सवाल उठाए हैं। आपको बता दें, कल देर रात तक मणिपुर के कई इलाकों में गोलीबारी होती रही। क्वाता इलाके में मैतई समुदाय के तीन लोगों सहित उनके घरों को निशाना बनाया गया और उनकी जान ले ली गई। इसके कुछ ही घंटों बाद चूराचांदपुर जिले में कुकी समुदाय के दो लोगों की जान ले ली गई। इस हिंसा पर मणिपुर के BJP विधायक Rajkumar Imo Singh ने शनिवार को दावा किया कि क्वाक्टा लमखाई घटना पर आतंकवादी हमले में भारी सुरक्षा खामियां थी। बता दें, ईमो सिंह मुख्यमंत्री N.Biren सिंह के दामाद भी हैं। उन्होंने कहा कि भारी संख्या में अर्धसैनिक बलों की मौजूदगी के बावजूद दूसरे जिलों से उग्रवादी गांव में आए और तीन लोगों की जान ले ली गई। ईमो सिंह ने कहा कि गांव में ड्यूटी पर तैनात तथाकथित अर्धसैनिक बलों को निलंबित करने की जरूरत है। हम केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को नियमित रूप से खत और ज्ञापन लिख रहे हैं कि कुछ सुरक्षा बल लोगों और राज्य के बीच अशांति पैदा कर रहे हैं। विधायक ने एक वीडियो संदेश में कहा है कि सुरक्षा बलों की कुछ इकाइयां समस्या पैदा कर रही हैं। अगर तुरंत उचित कार्रवाई नहीं की गई तो राज्य में शांति का और समान स्थिति बहाल नहीं होगी। साथ ही उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार को इन सवालों का जवाब देना चाहिए। तीन महीने से ज्यादा वक्त से हिंसा चल रही है, आखिर ऐसा कब तक चलेगा? विधायक ने कहा कि केंद्र सरकार को हिंसा रोकने के लिए कुछ कड़े कदम उठाने चाहिए, वरना हालात नियंत्रण से बाहर हो जाएंगे। db live ki report.